पकड़ लीजिए।
पकड़िए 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 पकड़िए।
Welcome friends, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel dog and vet में। मैं डॉक्टर मिश्रा। अगर अभी भी आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट जरूर करें जिससे आपको फ्यूचर नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं।
हाँ रखिए इसको, हम्म, छोड़िए इसको।
छोड़िए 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 छोड़िए।
ओ पकड़ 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 पकड़। उधर रखिए, उधर रखिए, उधर उधर से। हाँ
हाँ उधर से जाएगा अभी।
गॉड, इसकी आंख दिखाइए। ओके, ये कब से हुआ है ऐसे?
हाँ ये हो गया आज पाँच दिन।
पाँच दिन से ऐसे घूम रहा है।
ये बलवा झड़ा झड़ा है ना इधर का?
ये ऐसे ऐसे पकड़ के कनवा ऐसे पकड़ के खिला उला रहे हैं तो खाए कोई दिक्कत खाने में कोई
हाँ,
ये नहीं कर रहे हैं, इधर का बाल झड़ा है ना।
दिक्कत नहीं
अरे वो तो ठीक है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, but see this is typically typically torticollis.
है। सिर्फ मूड़ी को जैसे बस और कुछ नहीं।
Oh my goodness,
बस मूड़ी की वजह से।
कितने दिन का है ये? कब से रखे हैं आप अपने घर पे?
ये होने वाला है तीन महीने का।
ये आप rabbit देख रहे हैं, ये अराउंड फाइव मंथ्स का ड्वार्फ rabbit है और इसकी कंडीशन को देख के आपको लग रहा है कि क्या हो गया इस बेचारे को। देखिए इसका जो हेड है वो कम्प्लीटली 180 डिग्री से ऊपर तक टिल्ट है और ये कैसे देखिए कैसे पूरा रिवॉल्व कर रहा है। तो इसे वेस्टिबुलर डिजीज़ कहते हैं, इसका नाम है टेक्निकली इंसेफेलोटोजोनोसिस। ये एक microsporidia protozoa होता है जिसका नाम है Encephalitozoon cuniculi. ये जो है ब्रेन में इन्फेक्शन करता है rabbits के। ये ऑब्लिगेट पैरासाइट की तरह रहता है rabbit में, और जब भी ये rabbit इम्यूनो कम्प्रोमाइज़ हो जाता है तो ये मेनिंजाइटिस, ब्रेन में इन्फ्लेमेशन कर देता है, जिसके कारण से इस तरह का सेरेब्रल सिम्टम्स जो है वो rabbit को होता है। सो आप देख सकते हैं कि ये 180 डिग्री से ऊपर तक इसका हेड टिल्ट है। इंसेफेलोटोजोनोसिस, ये जो क्यूनिकुलाई infections है ये rabbits में ज़्यादा कॉमन नहीं होता है, ये उन्हीं rabbits में ज़्यादा देखा जाता है जो कि होम ग्रोन rabbits होते हैं और जिनके बच्चे काफ़ी वीक होते हैं। ऐसा नहीं कि सभी rabbits में होता है ये, वन थाउजेंड rabbits में वन rabbit में कभी-कभी इस तरह के symptoms आते हैं। ये बहुत ही ज़रूरी है आपको जानना कि अगर आप घर में rabbit रखे हुए हैं तो ये जान, ये याद रखिए कि ये एक zoonotic डिजीज़ भी हो सकती है, ह्यूमन में ये फैल सकता है ये माइक्रोस्पोरिडिया। इसलिए ध्यान रखिए कि अगर आपको ऐसे symptoms आपके rabbit में दिख रहे हैं तो हो सकता है कि it could be a case of E cuni, E cuniculi infection. So इसके लिए बेसिकली क्या है कि अगर हम, अ, इसका डायग्नोसिस करें तो एलिजा टेस्ट के थ्रू ही इसकी डायग्नोसिस हंड्रेड परसेंट कन्फर्म होती है। बट इस तरह के जो सिम्टम होते हैं वो मोस्टली rabbit में, अ, जब दिखते हैं तो fifty to sixty percent chances होता है कि इसको ई कुनिकुलाई का इन्फेक्शन हो। कभी-कभी अगर ब्रेन में इन्फ्लेमेशन होता है तो उसमें Pasteurella multocida के कारण भी इन्फेक्शन होता है।
बट उसमें एक कॉमन और भी एडिशनल सिम्टम होते हैं, जैसे कान में इन्फेक्शन रहेगा। तो अगर आपके rabbit के कान में इन्फेक्शन है तो हो सकता है, और सेरेब्रल सिम्टम है, ब्रेन के इन्फ्लेमेशन हो है, तो उसमें हो सकता है कि शायद इसको Pasteurella multocida का इन्फेक्शन हो। बट क्योंकि ये जो rabbit है इसके कान में कोई प्रॉब्लम नहीं थी, कान ठीक था, तो टेंटेटिवली we could presume कि ये हो सकता है कि E. cuniculi का इन्फेक्शन हो। इसलिए इसको अपने आप को बचा कर रखना है, इन्फेक्शन ना हो। मोस्टली पॉटी के रास्ते से ये माइक्रोस्पोरिडिया बाहर आता है, तो अपने हाथ को भी ध्यान में रखना है, अपने बच्चों को भी इससे बचा कर रखना है, ठीक है। इसका ट्रीटमेंट बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं है, डिवॉर्मिंग कराने से ठीक हो जाता है, बट हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल नहीं है। कभी भी आपको लगता है कि आपके rabbit को इस तरह के symptoms दिख रहे हैं तो आप इमीडिएटली आप उसको जो है Fenbendazole से deworming कराइए at the rate of twenty M G per K G body weight. Four weeks तक लगातार आप deworming कराइए इसकी। और इसके साथ साथ जो है एक अच्छे rabbit एक्सपर्ट वेटनरियन के पास ले जाइए, तो वो सेलेक्टिव एंटीबायोटिक्स और इन्फ्लामेशन को कम करने के लिए थोड़ा सा लैक्सेटिव्स भी देंगे और ऑस्मोटिक डाययूरेटिक्स भी दे देंगे, जिससे कि वो धीमे से इनका इसका इन्फ्लेमेशन थोड़ा कम हो जाए। बट मेक it sure कि ये बीमारी जो है वो हंड्रेड परसेंट क्योरेबल नहीं है और ऐसा नहीं कि हम हंड्रेड परसेंट उसको बचा ही सकें। ऐसा symptoms आए तो यूजली ये रिकमेंड किया जाता है कि ऐसे rabbits को कल कर देना चाहिए, क्योंकि इनकी जो रिकवरी रेट है, रिस्पॉन्स रेट है, वो बहुत ही कम है। सो काइंडली प्लीज़ ये ध्यान में रखिए और भी अपने फ्रेंड्स को जिनके पास इन्फेक्शन होता है तो उनको बताइए। Thank you.
Doctor Mishra से बात करने के लिए आप कॉल मी फॉर ऐप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। प्ले स्टोर या ऐप स्टोर में call me for app search कीजिए, इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद फिर आपको कॉल मी फॉर ऐप से उनकी आईडी को सर्च करना पड़ेगा, doctor Mishra at C M four. उसके बाद उनकी अवेलेबिलिटी को चेक कीजिए। उसके बाद कॉल मी फॉर वैलेट को रिचार्ज कीजिए, मनी ऐड कीजिए और मनी ऐड करने के बाद फिर आप जो है उनसे आसानी से बात कर सकते हैं जब भी वो अवेलेबल हों। Thank you.
आप अपनी प्रॉब्लम को वॉइस मेल के थ्रू भी भेज सकते हैं। मेरा नंबर है eight two nine seven one four two three two five.